मूवी की शुरुआत में दिखाया जाता है कुछ Vikings यानी योद्धा बड़े आराम से अपने शहर में रह रहे थे और उनके शहर पर इंग्लैंड के राजा की बहुत बुरी नज़र थी। लेकिन Vikings नहीं जानते थे कि इंग्लैंड का राजा उन्हें खुश नहीं देखना चाहता था। कुछ दिनों बाद इंग्लैंड के राजा का बुलावा आता है। वो वहाँ के सबसे बहादुर Vikings को अपने पास बुलाता है। तभी Vikings सोच रहे थे कि किसी खास वजह से राजा ने हमारे Vikings को अपने पास बुलाया है। लेकिन जैसे ही बहादुर Vikings इंग्लैंड में पहुंचता है तो इंग्लैंड का राजा उन्हें धोखे से मार देता है। जब इतने सारे Vikings को निहत्थे मारा जाता है तब ये बात योद्धा के राजा को पता पड़ जाती है और वो इंग्लैंड के राजा से बदला लेने के सोचता है और सभी जगह से अपने सभी योद्धाओं को एक साथ बुला लेता है। लेकिन इंग्लैंड के राजा के सामने Vikings थोड़े कम पड़ रहे थे, इसलिए वहाँ का राजा संकोच में था कि अब क्या किया जाए। तभी वाइकिंग के शहर में एक ग्रीनलैंड नामक शहर से कुछ वाइकिंग आए, जिनमें कुछ लड़कियां भी थीं। वहाँ के राजा ने उनका सही से स्वागत किया। ग्रीनलैंड के Vikings आपस में बात तो ऐसे कर रहे थे जैसे भी किसी को ढूंढ रहे हों। तभी वहाँ के राजा की मुलाकात ग्रीनलैंड की लड़की से हुई, जो भी एक योद्धा थी। वहाँ का राजा उस लड़की से बहुत प्रभावित हुआ और उसने उसे अपने साथ चलने को कहा। दूसरे सीन में ग्रीनलैंड का योद्धा वहाँ घूम रहा था, तभी उसकी मुलाकात कुछ वहाँ के Vikings से हुई। वो वहाँ के Vikings से कुछ जान पहचान कर ही रहा था, तभी वहाँ पर एक वाइकिंग आया और उसकी जैकेट मांगने लगा। उसने उसको जैकेट देने से मना किया तो उसने ज़बरदस्ती की, लेकिन उसका दाव उल्टा पड़ गया। उस ग्रीनलैंड के Vikings ने उसे वहाँ धूल चटा दी। सब मामला रफा दफा होने के बाद उस ग्रीनलैंड के Vikings ने उनको एक चिन्ह दिखाया, जो कि एक ईसाइयों का चिन्ह था। वो चिन्ह देखने के बाद वहाँ के Vikings ने उससे कहा कि ये आदमी यहाँ नहीं मिलेगा। ये सुनने के बाद ग्रीनलैंड का Vikings वहाँ से चला जाता है। दूसरे सीन में यहाँ का राजा ग्रीनलैंड की उस लड़की को फंसा चुका था। जब वो लड़की नहाने जाती है तो वो राजा उसकी पीठ पर एक निशान देखता है। वो लड़की से कहता है कि तुम्हारे ये निशान किसने बनाया? उस लड़की ने बताया कि मेरा बचपन में ही रेप हो गया था और मैं उसी आदमी को मारने आई हूँ जिसने मेरा ये निशान बनाया है। राजा समझ गया कि जिसने भी ये सब किया वो एक ईसाई Vikings था। तभी वहाँ पर वही ईसाई Vikings आ जाता है जिसने कि उस लड़की के निशान बनाया था, लेकिन उसे यहाँ के राजा ने बुलाया था क्योंकि लड़ाई के लिए उसके Vikings कम पड़ रहे थे। जैसे ही लड़की ईसाई Vikings को देखती है तो उसका खून खौल उठता है। वो उसे मारने की तैयारी करने लगती है, लेकिन तभी उसके साथ वाला Vikings उसे समझाता है कि हमें जल्दी करने में कोई फ़ायदा नहीं, उसके साथ बहुत बड़ी सेना है। तभी ईसाई Vikings वहाँ के राजा के पास जाता है और उससे कहता है कि मैं तुम्हारी लड़ाई में मदद तब करूँगा जब तुम मेरे ईसाई धर्म को कबूल कर लोगे, यानी कि तुम्हारे सभी Vikings मेरे ईसाई धर्म में परिवर्तित हो जाएंगे।
मैंने तुम्हारे बारे में बहुत सुना। शुक्रिया महाराज। आइए, इतने लंबे सफर के बाद
इस बात पर वहाँ का राजा कुछ सोचने के लिए समय मांगता है।
हैरन ने बताया आप दोनों का बेहतर।
दोनों की वैसे पहले हम में से किसी ने भी 40 से ज्यादा लोगों को एक जगह पर अब
ग्रीनलैंड की लड़की उस ईसाई से अपना बदला लेना चाहती थी, लेकिन उसे मौका नहीं मिल पा रहा था।
तभी वहाँ के राजा का बेटा उस ईसाई Vikings से बात करता है और अपने सभी Vikings को उसके धर्म में परिवर्तित होने के लिए राजी करने के लिए कहता है। और अगले सीन में अपने राज्य के सभी Vikings को एक साथ बुलाता है और उन्हें समझाता है कि हम अकेले कुछ नहीं कर सकते, हमें एक साथ लड़ना होगा, हम सभी Vikings हैं। और ये बात सुनकर सभी Vikings एक साथ हो जाते हैं। लेकिन ग्रीनलैंड की लड़की को ये सब बर्दाश्त नहीं हो रहा था, उसे नींद भी नहीं आ रही थी। वो कैसे भी करके उस ईसाई Vikings को मारना चाहती थी। अगले सीन में ग्रीनलैंड के Vikings को कुछ वहाँ के योद्धा मिल जाते हैं जो उसे ज़बरदस्ती लड़ने लगते हैं, लेकिन थोड़ी ही देर में वह उनको हरा देता है। लेकिन ये सब करते हुए वहाँ का राजा का बेटा देख लेता है और आकर उससे बात करता है। उस दिन की शाम वहाँ पर पार्टी हो रही थी और वो ईसाई Vikings भी राजा के बेटे के साथ बैठा था। तभी वहाँ पर ग्रीनलैंड का Vikings आता है, उस राजा को मारने की फिराक में था, लेकिन तभी वहाँ का राजा उसे देख लेता है और उसे बाहर ही रोक देता है। लेकिन तभी ग्रीनलैंड की लड़की वहाँ आ जाती है और उस ईसाई Vikings पर वार करने लगती है। ये सब देखकर सभी उस राजा को बचाने लगते हैं और लड़की को बंदी बना लिया जाता है। लेकिन तभी लड़की अपनी सच्चाई उसे बताती है कि उसने उसके साथ बलात्कार किया था और उसे अपना निशान भी दिखा देती है। सारी पब्लिक को भरोसा हो जाता है और ईसाई Vikings को वहां पर बंदी बना लिया जाता है। इस सीरीज का पहला पार्ट यहीं पर अंत कर दिया जाता है।